Radhe Radhe Friends, कैसे हैं आप सब। मेरा आज का जो ये ब्लॉग है वो पूजा रूटीन ब्लॉग है। मैं किस तरह से daily pooja करती हूँ और किस तरह से अपने laddu gopal को मैं नहलाती हूँ, भोग लगाती हूँ, किस तरह से उनकी आरती करती हूँ। सुबह उठकर घर की क्लीनिंग करके मैं नहाकर अपने laddu gopal को जगाती हूँ, उनके लिए एक गाना गाती हूँ। भूरी भई जागो मोहन, तेरे बिना सूना लागे आंगन, गाय ग्वाल सब सारे, तुझको खड़े हो पुकारे। बलदाऊ भैया उठ चुके हैं, मैं इन्हें अभी बिस्तर पे बैठा दे रही हूँ और कान्हा को मैं जगा रही हूँ। कान्हा भी जो है वो उठ गए हैं और उन्होंने एक दूसरे को गुड मॉर्निंग बोला। और अब मैं इन्हें दूध का भोग लगाऊंगी। Friends, मैं इन्हें गाय के दूध का भोग लगाती हूँ। इसमें मैंने मिश्री और तुलसी जी का पत्ता डाला है और ये जब सो के उठते हैं तो मैं इन्हें पहले भोग लगाती हूँ दूध का। मैं जिन बर्तनों में भोग लगाती हूँ उन बर्तनों को साफ़ कर लिया है और मैं इसमें दोबारा भोग लगा रही हूँ अपने सभी देवी देवताओं को। Friends, मैं भोग में ज़्यादा कुछ नहीं, मूंगफली, मिश्री और किशमिश का भोग लगाती हूँ। मैंने कपड़े, ज्वेलरी, तुलसी माला, मोर पंख को निकाल लिया है। अब मैं दीपक जलाने जा रही हूँ। Friends, मैं दीपक जलाने से पहले दीपक की पूजा करती हूँ, उसे जल अर्पित करती हूँ, सिंदूर लगाती हूँ, अक्षत चढ़ाती हूँ, फिर मैं उसे प्रज्वलित करती हूँ। और अब मैं अपने कान्हा और बलदाऊ भैया को नहलाऊंगी, दोनों लोग को एक साथ नहलाऊंगी। मैंने अपने कान्हा के कपड़े निकाल लिए हैं और अब मैं बलदाऊ भैया के भी कपड़े निकालूंगी। ये बहुत नटखट हैं और ये कपड़े जल्दी नहीं निकालते हैं। Friends, अब मैं शंख में जल भरकर तुलसी जी का पत्ता डाल के इन्हें स्नान कराऊंगी और इन्हें अच्छी तरीके से स्नान कराती हूँ। इन्हें स्नान कराते समय मैं मंत्र जाप करती रहती हूँ और इन्हें अच्छी तरीके से नहलाती हूँ ताकि मेरे कान्हा और मेरे बलदाऊ दोनों चमकते रहें। और फिर इनके टावल से इन्हें अच्छी तरह से पोंछती हूँ ताकि इनके ऊपर एक भी पानी का बूंद ना रहे। फिर मैं इनको लंगोट पहना देती हूँ और इनको सारे कपड़े पहना दूँगी। और फिर बलदाऊ भैया को मैं अच्छी तरीके से पोंछ के इन्हें अच्छी तरीके से और इन्हें भी इनकी लंगोट और कपड़े पहना दूंगी इन्हें भी, और फिर इनका मैं श्रृंगार कर दूंगी दोनों लोग का।
मेरे बांके बिहारी लाल, तू इतना ना करियो श्रृंगार, नजर तो है लग जाएगी, नजर तो है लग जाएगी।
Friends, मैं इन्हें नहलाते समय और इनका श्रृंगार करते वक्त मैं यही गाना गुनगुनाती हूँ, गाती हूँ। इनका श्रृंगार हो गया और अब मैं इन्हें गोपी चंदन का टीका लगा रही हूँ। Friends, मैंने इन्हें ज्वेलरी पहनाई है, कंगन पहनाया है, कमर बंद पहनाई है। Friends, इनका श्रृंगार होने के बाद ये बहुत खूबसूरत लगते हैं, बहुत सुंदर लगते हैं, अद्भुत नज़ारा होता है इनका। इनको कुछ भी पहना दो, कोई भी ड्रेस पहना दो, इनके ऊपर बहुत जचती है, बहुत खिलती है। मैं बार बार इनकी बलैयाँ लेती हूँ कि कहीं इन्हें मेरी नज़र ना लग जाए। चंदन लगाने के बाद मैंने बीच में लाल रोड़ी से टीका लगाया है, वो काफ़ी खिलता है। मैंने इन्हें बाल पहनाया और फिर मैं इन्हें मुकुट पहना दूँगी, फिर उस पर मोर लगा दूँगी, साथ में बांसुरी दे दूँगी इन्हें। और ये देखिए Friends, मेरे Laddu gopal कितने क्यूट लग रहे हैं, कितने प्यारे लग रहे हैं। आप भी दर्शन कर लीजिए इनके, बहुत ही सुंदर लगते हैं ये। Friends, जब इनका श्रृंगार कंप्लीट होता है तो ये बहुत ही प्यारे लगते हैं। ये इतने प्यारे लगते हैं कि मेरी नज़र ही इनके ऊपर से नहीं हटती है। मैं इन्हें सिर्फ निहारती जाती हूँ, इसीलिए मैं इन्हें काला टीका भी लगाती हूँ। अब मैंने इन्हें आसन पे बैठा दिया है और अब बलदाऊ भैया भी अपने आसन पे बैठने जा रहे हैं, ये देखिए। और इन्हें भी मैंने अब आसन पे बैठा दिया है। और Friends, अब मैं आरती करूँगी। मैं पहले गणेश जी की आरती करती हूँ, फिर कान्हा जी की आरती करती हूँ। इसी प्रकार मेरी daily की पूजा होती है। पूजा करने के बाद मैं बाकी सारे काम करती हूँ। Friends, मेरा वीडियो अगर आप सभी को अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को Like करिएगा। Friends, मुझे सपोर्ट करिए ताकि मैं और अच्छे अच्छे वीडियो ला सकूँ। Thanks for watching.